मेरी एक स्टूपिड सी गलती की वजह से मेरे कपड़ों का बिल बैठ गया सत्तर हज़ार रुपये। अब आप सोचो कि इस लड़की ने सत्तर हज़ार रुपये क्यों खर्च दिए। गाइस ज़ारा के जो विंटर क्लोथ्स है ना, वो बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंसिव होते हैं। इसके लिए मेरा खर्चा इतना बड़ा चला गया इस बार। पर चलो मैं आपको दिखाती हूँ मैंने सेवेंटी थाउज़ेंड में क्या क्या लिया ज़ारा से। एक ये टॉप लिया जो बिल्कुल बेसिक था, इसमें कुछ खास तो नहीं है, लेकिन इतना वर्सेटाइल है कि मैं इसको बहुत सारे तरीकों से स्टाइल कर सकती हूँ। एंड ज़ारा के कपड़ों की यही चीज़ मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। उसके बाद आती है ये ग्रीन कलर की ड्रेस, और इस बार मैं सोच रही हूँ कि यार थोड़ा विंटर के कपड़ों में ना कलर दिया जाए, तो इसलिए मैंने ग्रीन ड्रेस मंगवाई। उसके बाद मैंने मंगवाई ये लेगिंग्स जो बहुत ही अच्छी क्वालिटी की हैं। सर्दियों में ये आपको बहुत वार्म भी रखेगी और आपकी बॉडी को बहुत अच्छे से हग भी करेगी, काफ़ी स्ट्रेचेबल है। एंड then मैंने मंगवाया कि कार्डिगन जो दिखने में काफ़ी बड़ा लग रहा है, लेकिन गाइस डोंट वरी, ये एस साइज ही है, ये बस ओवर साइज था इसलिए ऐसा लग रहा है। फिर मैंने मंगवाया हाई नेक ग्रे कलर का स्वेटर। अब मुझे समझ आया कि मेरा बिल भारी क्यों बैठ गया, क्योंकि मैंने गलती से दो बार एक ही कार्डिगन ऑर्डर कर दिया था। आप देख रहे हो कितनी ज़्यादा स्टूपिड हूँ मैं, कभी कभी मुझसे ऐसी गलतियाँ हो जाती है, क्योंकि क्या होता है ना, हमें कभी कहीं ट्रिप पे वगैरह निकलना होता है तो जल्दी जल्दी में ऑर्डर करने के चक्कर में ऐसी गलतियाँ हो जाती हैं। प्लीज़ आप ऐसी गलती बिल्कुल भी ना करें, कोई बात नहीं। अब हम आते हैं हमारे दूसरे बॉक्स के ऊपर, जो मुझे काफ़ी बड़ा लग रहा है, काफ़ी स्टफ्ड भी लग रहा है। देखते हैं इसके अंदर क्या क्या निकलता है। सबसे पहले इसमें से निकली ये बेज ऑफ वाइट कलर की, बेज भी नहीं ऑफ वाइट भी नहीं, कुछ बीच का कलर है, ये स्वेटर जो काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट थी एंड इसको भी मैं बहुत अच्छे से स्टाइल करने वाली हूँ। उसके बाद निकला ये जीन्स के कपड़े का ट्रेंच। अभी जीन्स का कपड़ा था तो मुझे लगा था ज़्यादा वार्म नहीं होगा, लेकिन पहनने के बाद मुझे रियलाइज़ हुआ कि नहीं बॉस, ये तो काफ़ी ज़्यादा वार्म है एंड दिखने में भी काफ़ी स्टाइलिश है। मैं पक्का इसको ना ग्रीन वाली ड्रेस के ऊपर पहनने वाली हूँ क्योंकि बहुत अच्छा लगेगा। अब देखो, होने को तो ये एक कोट है, लेकिन इसको मैं एक ड्रेस की तरह पहनने वाली हूँ एंड इसके नीचे मैं लेगिंग्स पहनूंगी, आ, कुछ स्किन कलर वाली जो आजकल चल रही है, हाँ बिल्कुल वही। तो इसे मैं दो तरीके से स्टाइल कर सकती हूँ, एक नॉर्मल कोट की तरह और एक ड्रेस की तरह। मुझे लगता है काफ़ी अच्छा लगेगा। हालांकि मुझे थोड़ा सा छोटा लग रहा है, बट कोई बात नहीं, हम देखते हैं कैसे एडजस्ट कर पाएंगे। मैंने अभी इतनी जहमत नहीं उठाई कि मैं सारे बटन बंद करूँ। उसके बाद मैंने ये बॉडी सूट मंगवाया और इसके अंदर भी मैंने पहनने के लिए एक बड़ा ही इंटरेस्टिंग कलर मंगाया। ब्लैक के साथ मुझे लगता है वो कलर काफ़ी कॉम्प्लीमेंट करेगा एंड वो है ये ब्राउनिश बेज टोन का एक हाई नेक स्वेटर एंड मुझे लग रहा है कि उस ब्लैक के साथ ही काफ़ी कॉम्प्लीमेंट करेगा, तो इसलिए मैंने स्टाइलिंग के पर्पज से इसको मंगवाया है। एंड इसके नीचे मैं पहनने वाली हूँ पैंट्स भी, आप देख सकते हो इन दोनों का कॉम्बिनेशन मुझे लग रहा है कि काफ़ी अच्छा लगेगा। बाकी आप मेरे आने वाले वीडियोस में देख ही लेना कि मैं इसे कैसे स्टाइल करूंगी। लास्ट एंड फाइनल मेरा ये बैग है जो कि काफ़ी ज़्यादा भारी है, दोनों बैग से काफ़ी ज़्यादा भारी है। अभी भारी क्यों है मुझे इसको खोलते ही पता चल गया है। मैंने फर वाला बड़ा ही सुंदर सा ट्रेंच कोट, लॉन्ग कोट मंगवाया है। इतना ब्यूटीफुल था ये और इतना ज़्यादा इसमें गर्म मतलब मुझे महसूस हो रहा था, एकदम वार्म महसूस हो रहा था। एंड उसके बाद मैंने मंगाई ये लेदर जैकेट जो मैंने सोचा था कि थोड़ी लंबी आएगी, बट ये क्रॉप आई है तो मुझे पता नहीं कि मैं ये रखना चाहूँगी या नहीं।
I don't know इसको मैं जब स्टाइल करूँगी शायद तब मुझे पसंद आ जाए। फ़िलहाल तो मुझे कुछ ज़्यादा इंप्रेस नहीं करी लेकिन एक चीज़ इसकी जो मुझे बहुत इंप्रेस करी वो इसका अंदर का पूरा ये जो फैब्रिक कड़ाके की सर्दी में ये आपको ठंडी से बहुत अच्छे से बचाएगा।
है।
फिर मैंने मंगाए हैं ये पैंट्स जो मेरे को परफेक्टली फिट होंगी क्योंकि मुझे पता है इसका वेस्ट देखते ही मैं समझ गई। फिर मैंने ये लेदर की स्कर्ट मंगाई, भाई लेदर की पैंट्स बहुत हो गई, मुझे स्कर्ट पहननी थी। फिर मैंने ये मंगाया है एक ट्राउज़र जो मुझे लग रहा है काफ़ी ज़्यादा लंबा होने वाला है मेरे लिए।
जो।
अब इसको कैसे मैं मैनेज करूँगी वो हम बाद में देखेंगे। मेरे पूरे कपड़े निकल चुके हैं गाइस सेवेंटी थाउज़ेंड में ये सब आ गया।